एक डोली चली, एक अर्थी चली, डोली अर्थी से कुछ यूँ कहने लगी रश्ता तूने मेरा, क्यों ये खोटा किया, सामने से चली जा, तू ओ दिल जली एक डोली और एक अर्थी, देखो अभिमान जवाता है तो क्या होता एक गाउ में एक लड़की का विवा हुआ, वो डोली पर बैट कर चली, कि एक गाउ में एक पती ब्रतानारी की मरत्यू हो गई, वो वर्थी पर चली दौनों की भैटे चोराहे पर हुई, और दौनों में कुछ बातें हुई, वो क्या बातें हुई, आई उनकी उन बातों को सुनते हैं, और कुछ सीखते हैं एक डोली चली, एक अर्थी चली एक डोली चली, एक अर्थी चली डोली अर्थी से कुछ यूँ कहने लगी रस्ता तूने मेरा, क्यों ये खोटा किया सामने से चली जा, तू ओ दिल जली सामने से चली जा, तू ओ दिल जली सामने से चली जा, तू बाला देखें एक डोली और एक अर्थी जब दोनों चली दोनों की भेंट चोराहे पर हुई तो डोली ने अर्थी से कहा डोली ने कहा अरी बेहन तु मेरे सुभकार में बीच में आगई मेरा रास्ता रोकने के लिए तुने अपशगुन कर दिया हट जा मेरे रास्ति सामने से चली जा ओ दिल जली ए दिल जली हट जा तब अर्ची की अंतरात्मा बोली बहन डोली इतने बड़े बोल क्यों बोलती है यदि तु आज डोली है तो मैं भी कभी डोली थी आज यदि मैं अर्ची बन गई हूँ तो तुझे भी तो अर्ची बनना पड़ेगा जीवन की अंतम यात्रा यही है तो क्यों इतने बड़े बोल बोल रही है अर्ची ने कहा देख मुर्दे को देखकर लोग रास्ता छोड़ देते हैं और भगवान से प्राठना करते हैं किसको भगवान सद्गती दे और तूने मेरे पर सवाल करना स्टाट कर दिया जीते जी का सम्मान ना सही कम से कम मुर्दों का तो सम्मान कर ले तुझ में और मुझ में कोई अंतर नहीं अर्ची की अंतर आत्मा बोल पड़ी दोली से कहा चार तुझ में लगे चार मुझ में लगे भूल तुझ में चड़े भूल मुझ में चड़े चार कंधों का सहारा तुझे है तुझे उठाने वाले वी चार तो वर्थी उठाने वाले वी चार जब इन्हें कंधों ने अंतर नहीं समझा तो तू कौन होती है अंतर समझने वाले तेरे गले में पुस्पों की माला है तो मेरे गले में चार तुझ मैं लगे, चार मुझ मैं लगे, भूल तुझ मैं चड़े, भूल मुझ मैं चड़े भर के इतना है तुझ मैं और मुझ मैं सकी तु जहां मैं चली तु जहां मैं चली तु जहां मैं चली तु जहां मैं जा रही है, मैं जहां से जा रही है इतने से अंतर में तुने मेरा पमान कर दिया अर्थी बोल पड़ी डोली इतने बड़े बोल मत बोल समसान मैं खोपड़ी पड़ी छी किसी इंसान ने उस खोपड़ी पर जोर से लाच मारी तु उस खोपड़ी से आवाज आई ए इंसान इतना अभिमान ना कर क्योंकि इस खोपड़ी से जो आवाज आ रही है वो ये कहना चाहती है कि आज तु इंसान है हम भी कभी इंसान हुआ करते थे हम भी कभी इंसान थे आज खोपड़ी बन गए ये तो समय का चक्र है अर्थी ने कहा डोली दोली से व्यक्ति कब अर्थी में तब्दील हो जाए कौन जान था इसलिए अर्थी ने कहा अगा मांगे तेरी भरी मांग मेरी भरी चूली तेरी हरि चूली मेरी हरि मांग तेरी भरी, मांग मेरी हरी, चुड़ तेरी हरी, चुड़ तेरी मांग में सिंदूर है तो मेरी मांग भी देख सुहागन मर जाए तो सुला सुंगार हो के जाता मांग तेरी भरी, मांग मेरी भरी, चुड़ तेरी हरी, चुड़ तेरी हरी, चुड़ तेरी हरी, चुड़ मेरी हरी फर्क इतना है तुझ मैं और मुझ मैं सकी तु विदा हो चली मैं अलविदा हो चली तु विदा हो चली मैं अलविदा हो चली तु विदा हो कर जारी और मैं अलविदा लकडी तुझ मैं लगी लकडी डोली मैं भी लकडी लगी और लकड़ी मुझ मैं लगी दोली लकड़ी की और अर्थी भी लकड़ी तुझ मैं लगी लकड़ी मुझ मैं लगी लकड़ी बो भी सजी लकड़ी ये भी सजी लकड़ी तुझ में लगी, लकड़ी मुझ में लगी, लकड़ी वो भी सजी, लकड़ी ये भी सजी फर्क इतना है तुझ में और मुझ में सकी फर्क इतना है लकड़ी, लकड़ी का तमासा जीते लकडी मरते लकडी देख तमाशा लकडी का पैदा हुआ जब पल ना डाला वो पल ना चा लकडी का शाधी करने गया था तो जब मंडब बना चा लकडी का पेटे ने अब साथ छोड़ा हाथ में डंडा लकडी का बेटे ने अब साथ छोड़ा हाथ में डंडा लकडी का जीते लकडी मरते लकडी देख तमाशा लकडी का लकडी तुझ में लगी लकडी मुझ में लगी लकडी वो भी सजी लकडी ये भी सजी फरक इतना है तुझ में और मुझ में सकी तु लकडी से चली लकडी में जली तु घर बसाने चली मैं घर बसाने चली तु जहां मैं चली मैं जहां से चली तु पी आके चली मैं प्रभू को चली तु पी आके चली मैं प्रभू को चली तु विदा हो चली मैं अल विदा हो चली तु विदा हो चली मैं अल विदा हो चली तु विदा हो चली मैं अल विदा हो चली एक डोली चली एक अर्थी चली चली डोली अरथी से कुछ यूं कहने लगी